प्रिये दर्शकों आप सभी के लिए खुशकबरी, हमारे विद्याले में फलिज जोतिश कोर्स प्राणम होने जा रहा है क्लास 15 मार्च से शुरू होंगी, जो लोग जोतिश सीखने के चुख हैं, वे जल से जल हमें संपरक कर सकते हैं इस कोर्स के अंतरगत आपको फलिज जोतिश, रदन जोतिश, चिकित्सा जोतिश, जनम पत्री बनाने की विधी वे पंचांग अध्यन कुनली मिलान सिखाय जाएगा कोर्स फीस 15,000 रुपे, कोर्स अवधी चार महीना, समय सोमवार से शुक्रुवार सुभा ग्यारा से साड़े बारा बजे तक, वे दूसरा बैच शनिवार वे रविवार सुभा ग्यारा से एक बजे तक चलेगा संपर्क करें, डबल लाइन, डबल लाइन, डबल लाइन, डबल लेट, सिक्ज जिरो, नाइन जिरो, सेवन, डबल वन, एट जिरो, फाइफ फोर, सिक्स वन, नमश्कार, स्वागत करता हूँ, आप सभी दर्शवों का हमारे यूट्यूब चैनल पर, दोस्तों, साथ 2019 से, राहू और केतू, दोने गरहों का राशी परिवर्तन हो चुका है, राहू, मिथुन राशी में आ चुके हैं, और मिथुन राशी के अंदर, इनका प्रवेश उच्च का हुआ है, तो आखिर, क्या प्रभाब देंगे ये हमारे लिए, क्या शुब वे अशुब करेंग इसी विशे पर आज मैं आप से चर्चा करूँगा, आपको जन करी दूँगा, आपको बताओंगा, कि एक पापी गरह, उच्च का होता है तो वह कैसा फल देता है, उसमें कितनी उच्चता आती है, वह कितनी अच्छे काम करता है, इन ही सब विशेओ पर मैं आपको जन करी दूँगा दोस्तों आयो शुरुवात करते हैं वरश राशी की क्योंकि मेश के बारे मैं आपको बता चुका हूँ यहाँ पर वरश राशी के दर्शकों के लिए बुद्ध धन भाब मेस्थित हो जाएंगे उच्चे के हो करके पैसे के उपर तो यहाँ पर आए के जो साधने आपके उनको डिस्टरॉब कर देंगे यहाँ पर धन का आगमन कम होगा पैसा अधिक खर्च होगा पैसा अधिक खर्च होगा तो दिक्कते बनेंगी यानि कि इनकम कम खर्चे जादा होना है परिवार के हाउस में राहू रहेंगे सेगेंड हाउस परिवार का होता है तो कहीं न कहीं जो घरेलू आपकी समश्याएं हैं परिवारिक जो उल्जने हैं उनको यहां पर बढ़ा देंगे रोग के स्थान को पंचम द्रिष्टी से देखेंगे तो रोग में भी विरिधी करेंगे यहां पर पंचम द्रिष्टी से रोग को देखते हैं यानि कि पैसा बिमारी उपे खर्चोगा सब्तम द्रिष्टी से अस्टम भाब को देखते हैं तो कोई operation का योग बनाएंगे इसलिए भी थोड़ा साब्धान रेना पड़ेगा आपकी ब्रश राशी के जो सौमी बनते हैं वो शुक्र होते हैं और शुक्र की और केतू की यूती हो जाएगी 21 नमबर से और 15 फरवरी तक 2020 तक शुक्र केतू की यूती रहेगी तो इस दोरान कोई operation का योग बनेगा क्योंकि आपकी लगन का सौमी शुक्र अस्टम भाब में चला जाएगा केतू के साथ और फिर राहु धन भाब में बैठके सब्तम दरिश्टी से देखेगा तो कोई operation का योग बनाएगा इसलिए थोड़ा ब्रस्टाशी वालों को बहुत समल के कारे करना चाहिए अब इसमें कौन सा वो time period है जिसमें आपको विशेश साब्धानी बरतनी होगी तो दोस्तों वह रहेगा एक जून से लेकर के और बीस जून तक बुद्राहु की उती रहेगी अब यहाँ पर बुद्राहु की उती रहेगी तो आर्थिक तोर पे थोड़ी दिक्कत ज़्यादा बढ़ेंगी ब्रश राशी का स्वामी शुक्र होता है जब शुक्र सूरे किसे अस्त होगा तो उस दोरान भी आपको समश्यादा उत्पन होगी जो की दस मई से और पंद्रा मई यह जो पांच दिन है इसमें खर्च स्थान में ही मेश राशी के अंदर सूरे और शुक्र का प्रभावा जाएगा अपनी ही राशी से शुक्र बारवे इस्थान में भर्मण करेंगे और वह भी अस्त हो करके सूरे से तो यह दस मई से ले करके और जो पंद्रा मई तक का जो समय है यह बहुत जादा मुझे उचित नहीं नज़रा आता तो दोस्तो इसके अलावा फिर इस्तिती थोड़ी सी बेटर होगी और चार जून से और पंद्रा जून का जो टाइम रहेगा इसमें थोड़ी बैलन्स आउट होगी क्योंकि शुक्र जो है स्वेराशी के हो जाएंगे पर सूरे से अस्त होंगे तो कहने का मतलब यह है कि चार जून से और पंद्रा जून तक का जो टाइम है ग्यारा दिन का इस टाइम पिरिड़ में भी थोड़ा सा आपको प्यार के साथ निकलना पड़ेगा उसके बाद ये अस्त के प्रवाब से निकल जाएंगे क्योंकि सूरे कराशी परिवरतन सत्रा अगस्त से ले करके और नौ सब्टेंबर तक इस दोरान भी आपको विशेश साब्धनी के साथ में कारे करना चाहिए मन में विकार उत्पन होंगे नेगेटिव थेंकिंग आईगी और किसी कारे में मन लगेगा नहीं इस दोरान जो मैंने तेथी बताई है तो आप एंडाॉंस चलते रहेंगे कई बार ऐसा भी होगा कि तीन तीन ग्रहों की उत्याएगी जैसे सूरे मंगल और शुकर इखटे होंगे अब सूरे मंगल और शुकर इखटे होंगे तो कैसा परभाद देंगे आपके लिए सूरे शुक्र राहू के भी यूती होगी इन तीन ग्रहों की एक साथ यूती होगी जो की 29 जून से और 16 जुलाई तक रहेगी तो ये समय भी बहुत तनाव वाला आपका रहेगा इसमें एक तो आप वानी से सही है उनको बैठेंगे अपनी वानी से लोगों को दुश्मन बना लेंगे इसलिए ये है जो समय है 29 जून से और 16 जुलाई तक का इसको भी आप बहुत विशेश साबधानी के साथ में व्यतीत करें दोस्तों उसके बाद है साल के लगबग अंतिम महीनों में 25 सब्टेंबर से और 3 अगस्त तक का इस जो टाइम रहेगा इस दोरान सूरे मंगल और शुक्र का जो परभाब है वह आपके बुद्धी के स्थान के उपर रहेगा तो कहीं न कहीं आपके बुद्धी को भ्रमित करना आपके कॉंसेंट्रेशन को डिस्टरब करना एजूकेशन को डिस्टरब करना ऐसी परिश्तियां यहां पर उत्पन होंगी तो यह है वरश राशी का राहू गोचरवफल का प्रभाव दोस्तों यदि आपको मारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक सब्सक्राइब वश्य करें एक बार पुनहागमी कारिकरम में आपके समक्ष उपस्तित होंगा भी मुझे दीजिए इजाज़त नमस्कार धन्यवाद